Hello guys, module number 20 पे आप सभी को स्वागत है। दोस्तों, इतने दूर आके हमने क्या-क्या सीखा, एक WordPress साइट कैसे बनाते हैं, उस पे कैसे हेडर लगाते हैं, उसके बाद मैंने सिखाया है कैसे आप स्टैटिक पेज को बना सकते हैं। तो पिछली वीडियो में मैं इस साइट को बनाया था, तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कैसे एक सिंपल सा क्यूट सा E-commerce Site बना सकते हैं, बिल्कुल फ्लिपकार्ट अमेजॉन से जैसे साइट से। तो वीडियो को कंटिन्यू जरूर करें। तो इसके लिए मैं आपको जो थीम रिकमेंड करूंगा वो है जेनरेट प्रेस थीम। अगर आप दूसरे थीम पे जाना चाहते हो तो वो आपकी मर्जी है, वो आप जा सकते हो। तो जेनरेट प्रेस थीम को इंस्टॉल करने के बाद अपीयरेंस सेक्शन पे जाना होगा। उसके बाद जेनरेट प्रेस पे क्लिक करेंगे सेकेंड टैब में। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे ऊपर तीनों ऑप्शन मिल जाएगा, एक है मॉड्यूल्स, दूसरा है एलिमेंट्स और तीसरा है साइट लाइब्रेरी। तो आपको साइट लाइब्रेरी पे क्लिक करेंगे करना होगा। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, पिछले जो साइट मैंने बनाया था उसके अकॉर्डिंग इस पे बोल रहा है रिमूव इम्पोर्टेड साइट। तो यहाँ पे रिमूव इम्पोर्टेड साइट पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करना है। तो पिछले जो साइट मैंने बनाया था और आपको भी दिखाया था उस साइट को रिमूव करना होगा। तो रिमूव पे क्लिक करेंगे तो ऑटो रिमूव हो जाएगा। इस पे कई सारे टेम्पलेट मिलेगा। इस वीडियो में जो मैं यूज करूंगा वो है सिंपल सा अमेजॉन टेम्पलेट। मतलब अमेजॉन जैसा फुल फीचर नहीं मिलेगा, पर उस पे अमेजॉन जैसे कुछ कुछ फीचर आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे प्राइम पे क्लिक करना होगा, डिटेल्स पे जाएंगे, यहाँ पे I understand that this app will overwrite, यहाँ पे एग्री करना है और बैकअप ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके जो पिछले अपने साइट बनाए थे उसका बैकअप ऑटोमेटिक डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद इंपोर्ट ऑप्शंस पे क्लिक करना है, इस पे क्लिक करेंगे, कुछ डेमो कंटेंट ऑटोमेटिक इस पे इंपोर्ट हो जाएगा। यहाँ पे और भी एक एग्री करने के लिए बोल रहा है, तो इसको इंपोर्ट करना है। डेमो कंटेंट ऑटोमेटिक इंपोर्ट हो जाएगा। जो जो पिक्चर पे आप प्रीव्यू देख रहे हो, जो जो इसके साथ प्लगइन आते हैं वो ऑटोमेटिकली आपके प्लगइन सेक्शन पे इंस्टॉल हो जाएगा। उसके बाद उस, वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा साइट रेडी है एकदम, देख सकते हो। उसके बाद आप अपने साइट को एक बार व्यू करेंगे तो आपके साइट का पूरा लुक दिखेगा इसके अंदर। तो थोड़ा कुछ एडिटिंग आपको करना होगा। तो साइट को आप खोलेंगे, बिल्कुल ही अमेजॉन जैसे लुक दे रहा है। ऊपर में इसका अमेजॉन जैसे नेविगेशन बार है। तो सिंपल सा आप E-commerce Site इस थीम की मदद से बना सकते हो। तो इस पे कुछ सेटअप करने की जरूरत है, जैसे कि यहाँ पे जो जो पिक्चर है मैं इसको चेंज करके दो अलग सा देना चाहता हूँ, तो आपको डैशबोर्ड पे जाना होगा और एक बार डैशबोर्ड को रिफ्रेश करेंगे क्योंकि थीम इंस्टॉल होने के बाद थोड़ा कुछ चेंजेस आएगा। तो यहाँ पे बहुत कुछ ऑप्शन आ गया है थीम की अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, प्रोडक्ट ऐड करने के लिए प्रोडक्ट्स पे जाना होगा। यहाँ पे प्रोडक्ट्स पे जाएंगे, ऑल प्रोडक्ट्स है, ऑल प्रोडक्ट्स को खोल लेना है। तो यहाँ पे ऑल प्रोडक्ट जैसे ही खोलेंगे, यहाँ पे जो जो सारे प्रोडक्ट होम पेज में दिखा रहा है वो सारे प्रोडक्ट यहाँ पे भी दिखेगा। तो हम इस प्रोडक्ट को रिमूव करेंगे, इसको मूव ट्रैश पे करेंगे, बल्क में रिमूव हो जाएगा। उसके जगह हम दूसरे प्रोडक्ट देंगे। तो प्रोडक्ट ऐड करने के लिए यहाँ पे ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे। ऐड न्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको एक टेम्पलेट आ जाएगा जिसके अकॉर्डिंग आप प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम देंगे ब्लू टी शर्ट। उसके बाद नीचे आएगा उसके प्राइसिंग, प्रोडक्ट के डेटा रहेगा इस जगह। तो यहाँ पे एक्सटर्नल एफिलिएट प्रोडक्ट है और वेरिएबल प्रोडक्ट है। एफिलिएट प्रोडक्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एफिलिएट, अगर आप अमेजोन फ्लिपकार्ट पे एफिलिएट प्रोग्राम को ज्वाइन करे हो तो उसका लिंक आपको इस जगह देना होगा। अगर आप अपना खुद का प्रोडक्ट देना चाहते हो तो यहाँ पे सिंपल प्रोडक्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे रेगुलर प्राइसिंग है, जैसे कि इस शर्ट का रेगुलर प्राइस मैं दूंगा 700 और डिस्काउंटेड जो प्राइस है उसको मैं दूंगा 500। तो ऑटोमेटिकली इस जगह यहाँ पे सेल प्राइस आ जाएगा और उसका ओरिजिनल प्राइस आ जाएगा। इन्वेंटरी पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे अगर आपके प्रोडक्ट का एस क्यू कोड है तो आप इस पे दे सकते हो, अमेजोन पे जैसे होते हैं। तो यहाँ पे शिपिंग एड्रेस पे क्लिक करेंगे तो प्रोडक्ट के जितने वेट है वो आप सारे डिटेल्स दे सकते हो। उसके बाद लेंथ, डायमेंशन वगैरह वो सब अपने अकॉर्डिंग प्रोडक्ट के हिसाब से आप फिलअप करेंगे। यहाँ पे आपको मेन जो काम है प्रोडक्ट की इमेज, तो प्रोडक्ट की इमेज के सेक्शन है यहाँ पे साइड बार पे, यहाँ पे सेट प्रोडक्ट इमेज इस पे क्लिक करेंगे और प्रोडक्ट की एक इमेज को आपको अपलोड करना होगा जो अपने प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग। उसके बाद इसको इस पे अपलोड करना होगा। जैसे कि ये इमेज आ गया है, इस पे ब्लैक टी शर्ट है तो हम ऊपर में नाम देंगे ब्लैक टी शर्ट और यहाँ पे जस्ट पब्लिश पे क्लिक करना है। अगर आपके प्रोडक्ट के रिलेटेड किसी भी डिस्क्रिप्शन देना चाहते हो, कस्टमर को बताना चाहते हो कि प्रोडक्ट 100% प्योर कॉटन जो भी है तो भी आप दे सकते हो। जैसे कि मैं Amazon dot in को खोल लेता हूँ और उससे एक डेमो टेक्स्ट को डाल के मैं आपको दिखाता हूँ कैसा दिखते हैं। तो यहाँ पे मैं डिस्क्रिप्शन को कॉपी कर लेता हूँ, तो अपने अकॉर्डिंग आप डिस्क्रिप्शन लिख लेना, यहाँ से कॉपी मत करिए, इससे आपके साइट डी रैंक हो सकते हैं, क्योंकि आपको हमेशा यूनिक कंटेंट चाहिए और यूनिक कंटेंट को ही आपको देना है। यहाँ पे इसको देने के बाद आपको और कुछ नहीं छेड़ना है।
यहाँ पे कौन सा कैटेगरी पे आपके शर्ट आते हैं, आपके प्रोडक्ट आते हैं, तो टी शर्ट को मैं चूज कर लेता हूँ। उसके बाद आपको जस्ट पब्लिश कर देना है। इस पे जैसे ही पब्लिश करेंगे आप अपने साइट को एक बार रिफ्रेश करिए। मैं सारे प्रोडक्ट को रिमूव कर चुका हूँ, सिर्फ एक ही प्रोडक्ट रहेगा। तो यहाँ पे देख सकते हो एक प्रोडक्ट आ गया है। ऐसे ही मैं और दो प्रोडक्ट को ऐड कर लेता हूँ, तब तक वीडियो को पॉज कर देता हूँ। यहाँ पे साइट के अंदर देख सकते हो तीनों प्रोडक्ट को ऐड करा हूँ, पर इसका जो करेंसी है ये पाउंड करेंसी पे है, इसको हम रुपीस में कन्वर्ट करेंगे। उसको करने के लिए आपको डैशबोर्ड पे आना होगा और आने के बाद ई कॉमर्स सेटिंग पे जाके ये काम करना है। जैसे ही थीम को सारे इंस्टॉल कर लेंगे, यहाँ पे ई कॉमर्स के अंडर पे यहाँ पे ई कॉमर्स दिखेगा, उसके अंडर पे सेटिंग दिखेगा। सेकेंड टैब पे आपको खोल लेना है। जैसे ही सेकेंड टैब में खोलेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो प्रोडक्ट, यहाँ पे है प्रोडक्ट, उसके नीचे है करेंसी, देख सकते हो। और इसको आपको चूज करके इंडिया करना है, यहाँ पे लिखना है इंडिया, तो यहाँ पे इंडियन का रुपी आ गया है। उसके बाद अगर करेंसी का पोजीशन आप राइट पे करना चाहते हो तो राइट पे कर सकते हो और लेफ्ट पे करना चाहते हो तो भी कर सकते हो। तो हम यहाँ पे लेफ्ट पे करेंगे क्योंकि पहले करेंसी का सिंबल होते हैं, उसके बाद ही उसका प्राइसिंग होते हैं। ये करने के बाद आपको सेव चेंजेस पे क्लिक करना है। यहाँ पे अगर आप बाय डिफॉल्ट कुछ एड्रेस को सेटअप करना चाहते हो तो कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आप पेज को रिफ्रेश करेंगे, साइट को जैसे ही रिफ्रेश करेंगे ऑटोमेटिकली चेंज होके रुपीज सिंबल आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो। तो उसके बाद हम एक प्रोडक्ट को इस पे क्लिक करेंगे तो कैसे इसका लेआउट है आप देख सकते हो। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे जैसे ही इस पे कितना सुंदर लग रहा है, एक जूम इफेक्ट आ रहा है इसके अंदर। तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन है, एडिशनल इंफॉर्मेशन है और रिव्यू है। अगर अपने प्रोडक्ट के बारे में कोई रिव्यू देना चाहते हैं तो यहाँ पे योर रेटिंग पे पहले क्लिक करेगा, उसके बाद उसके अकॉर्डिंग रिव्यू लिखेगा और सबमिट कर देगा। उसके बाद यहाँ पे रिव्यू सेक्शन पे इस प्रोडक्ट के रिलेटेड रिव्यू पोस्ट हो जाएगा, ऑटो पोस्ट। तो यहाँ पे अगर कोई Purchase करना चाहते हो तो ऐड टू कार्ट पे क्लिक करेगा, यहाँ पे कार्ट पे ऑटोमेटिक ऐड हो जाएगा। देख सकते हो ऐड हो गया है। इसके अंदर अगर कोई माउस पॉइंटर को ले जाएगा तो यहाँ पे व्यू कार्ट पे क्लिक करेगा, यहाँ पे कार्ट के अंदर कितने प्रोडक्ट आए हैं वो सारे शो करेगा। डायरेक्ट प्रोसेस टू चेकआउट पे क्लिक करेगा अपने आपके कस्टमर, तो इस पे क्लिक करेगा तो इस पे नेम, लास्ट नेम, कंपनी का नेम और टाउन एड्रेस देने के बाद प्लेस एड्रेस जैसे ही करेगा। यहाँ पे बोल रहा है sorry it seems that are no available payment method, मतलब इसके अंदर किसी भी पेमेंट मेथड अभी भी अरेंज नहीं है, तो इसको आपको अलग से अरेंज करना होगा। उसको करने के लिए ई कॉमर्स पे फिर से आएंगे, इसके अंदर पेमेंट्स का ऑप्शन है। पेमेंट्स के अंदर में जैसे ही आएंगे यहाँ पे कैश ऑन डिलीवरी आप कर सकते हो। कैश ऑन डिलीवरी को ऑन करेंगे तो यहाँ पे कैश ऑन डिलीवरी ऑन हो जाएगा।
डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर का भी ऑप्शन है, चेक पेमेंट का भी ऑप्शन इस पे दिया गया है। जैसे ही कैश ऑन डिलीवरी करेंगे यहाँ पे सेटअप को आपको सेटअप करना होगा। तो यहाँ पे कैश ऑन डिलीवरी लिखा आएगा, उसके बाद उसके बारे में डिस्क्रिप्शन और इंस्ट्रक्शन देने के बाद यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक करेंगे, accept COD if the order is virtual, तो ये सेटअप हो जाएगा। रन द सेटअप विजार्ड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे यस प्लीज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका एड्रेस देंगे। तो यहाँ पे प्रोडक्ट को चूज करना है, इंडस्ट्री को पहले चूज करना है, आपके जो स्टोर है किसके रिलेटेड है, तो आप इस पे फैशन देंगे। अगर आपका इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट है तो ये भी कर सकते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे फिजिकल प्रोडक्ट है, मतलब अगर आप डिजिटल प्रोडक्ट को सेल करना चाहते हो तो यहाँ पे उसका भी ऑप्शन है। डाउनलोड्स पे क्लिक करेंगे तो वर्चुअल प्रोडक्ट्स मतलब डिजिटल प्रोडक्ट सेल होगा। तो यहाँ पे फिजिकल प्रोडक्ट्स को ही चूज करना है, मतलब आप दे रहे हो कस्टमर को फिजिकली। तो यहाँ पे how many products do you plan to display, तो यहाँ पे मैं चाहता हूँ 11 से 100 तक प्रोडक्ट मेरे डिस्प्ले पे शो करे एक साथ। तो यहाँ पे नो ये करेंटली सेलिंग एल्सवेयर, तो दूसरा कोई भी प्लेटफॉर्म पे अगर आप सेल कर रहे हो ऑलरेडी तो आप यहाँ पे वो भी चूज कर सकते हो। अगर नहीं कर रहे हो तो इस आपका नया स्टोर है तो आपको नो चूज करना है। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे मार्केटिंग प्लेटफॉर्म का इंटीग्रेशन है, मतलब अगर आपके प्रोडक्ट को प्रमोट करना चाहते हो तो फेसबुक एड, मेलचिम्प मतलब ईमेल मार्केटिंग के थ्रू, और गूगल एड्स के भी आप ऑप्शन इस पे है। तो इसको मैं अनचेक कर देता हूँ, उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। बिजनेस डिटेल्स कंप्लीट हो गया है। मेरा करेंटली थीम है ए, तो मैं इसको चूज कर देता हूँ, continue with my active theme. तो यहाँ पे यस प्लीज। तो यहाँ पे ऑटोमेटेड टैक्स सिस्टम भी आ गया है, कस्टमर के पास टैक्स ये डिडक्ट होगा। इसके साथ एक जेट पैक प्लगइन भी सेटअप हो रहा है। ये प्लगइन आपके साइट का स्पीड बहुत ही तेज कर देगा ऑटोमेटिकली। ये इसके साथ कॉम्पैक्ट आते हैं। हो गया है सब कुछ, जेट पैक भी इंस्टॉल हो चुका है। तो आपको जस्ट जेट पैक का अकाउंट को इस पे साइन इन करना है। मैं गूगल से साइन इन कर लेता हूँ डायरेक्टली। तो दोस्तों यहाँ पे सेटअप ऑलमोस्ट हो गया है, ऑथोराइज हो रहा है। ये आपके साइट के साथ जेट पैक भी कनेक्टेड है, वूकॉमर्स भी कनेक्टेड है। तो आपको ऐसे करके सारे कुछ कर सकते हो। यहाँ पे कूपन के जो बारे में मैं बोलना चाहता था, तो यहाँ पे कूपन का भी ऑप्शन आ गया है। साइट में वूकॉमर्स के नीचे है कूपन्स का ऑप्शन, यहाँ पे कूपन्स दिखेगा। अगर आपके साइट में किसी भी पर्सन को कूपन ऑफर करना चाहते हो तो कूपन दे सकते हो। तो यहाँ पे ऐड कूपन करेंगे। यहाँ पे कूपन कोड को आपको लिखना है और कूपन का वैलिडिटी भी आप इस पे दे सकते हो, एफ बी ट्वेंटी ये दे देता हूँ। उसके बाद कूपन डिस्क्रिप्शन भी इस पे दे सकते हो, ये ऑप्शनल है। तो fix card discount, percentage discount, अगर परसेंटेज में डिस्काउंट देना चाहते हो तो इसको सिलेक्ट करना है। अगर फिक्स्ड कार्ड डिस्काउंट पे देना चाहते हो तो कर सकते हो। तो यहाँ पे कूपन अमाउंट हम इस पे देंगे फिफ्टी रुपीज, यहाँ पे भी फिफ्टी। उसके बाद कूपन का एक्सपायरी डेट भी आप दे सकते हो, मतलब इसके बाद में जब इस कूपन को कोई बैठाएगा तो उस पे अनअवेलेबल या फिर एरर शो करेगा। ये आप देना चाहते हो, उसका वैलिडिटी देना चाहते हो तो कर सकते हो। अगर इसको आप ब्लैंक रखेंगे तो ये लाइफ टाइम वैलिडिटी रहेगा। तो यहाँ पे पब्लिश पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे एफ बी फिफ्टी आपका कूपन है। तो यहाँ पे हो गया है। हम इस पे टेस्ट करेंगे कि कूपन काम कर रहा है या नहीं। तो फिर से कार्ट पे क्लिक करेंगे, इसके जगह कूपन को बैठाएंगे। यहाँ पे कूपन हमारा F B fifty, apply coupon पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हो कूपन अप्लाई हो गया है और हमारा प्राइसिंग 50% डिस्काउंट भी हो गया है। उसके बाद प्रोसेस टू चेकआउट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम कैश ऑन डिलीवरी से पेमेंट ले सकते हैं, चेक पेमेंट ले सकते हैं और दूसरा ऑनलाइन पेमेंट मेथड ऐड करना चाहते हो भी कर सकते हो। दोस्तों उसके बाद हम इस पे ऑनलाइन पेमेंट मेथड को ऐड करेंगे। इंस्टामोजो है जो पॉपुलर पेमेंट गेटवे प्लेटफॉर्म है, उसको हम इस पे ऐड करेंगे। तो इंस्टामोजो अकाउंट पहले आपको क्रिएट करना है। Instamojo dot com, Instamojo dot com को आपको खोल लेना है। तो यहाँ पे आपको पहले साइन अप करना होगा। तो मेरा ऑलरेडी साइन अप है, इसके लिए आप अगर वीडियो देखना चाहते हो तो यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो ऑलरेडी अवेलेबल है, आप उसको देख के इजीली आपके अकाउंट बना सकते हो। तो यहाँ पे क्या करेंगे, एपीआई एंड प्लगइन पे क्लिक करना होगा। एपीआई एंड प्लगइन पे क्लिक करेंगे, इसके अंदर में एक प्राइवेट एपीआई की दिया जाएगा। यहाँ पे हम इंस्टॉल करेंगे इंस्टामोजो फॉर ई कॉमर्स। इस प्लगइन को आपको इंस्टॉल करना है। प्लगइन सेक्शन पे जाएंगे, ऐड न्यू करेंगे, इसके अंदर आपको इंस्टॉल करना है इंस्टामोजो फॉर ई कॉमर्स, इसको इंस्टॉल करना होगा और एक्टिवेट पे क्लिक करना होगा। उसके बाद ई कॉमर्स सेटिंग को फिर से रिफ्रेश करना है। देख सकते हो इसके अंदर ऑटोमेटिकली इंस्टामोजो नाम की एक प्लगइन आ गया है। उसके बाद मैनेज पे क्लिक करना है, इसके अंडर में मैनेज रहेगा, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक एपीआई क्रेडेंशियल मांग रहा है, क्लाइंट आईडी, क्लाइंट आईडी को आपको देना होगा। तो इस जगह आपको फिर से आना है, यहाँ पे है क्लाइंट आईडी ई कॉमर्स WordPress के लिए क्लाइंट आईडी को कॉपी करना है और यहाँ पे पेस्ट कर देना है। ऐसे ही नीचे है क्लाइंट सीक्रेट, इसको भी कॉपी करना है और इस जगह पेस्ट कर देना है। और उसके बाद आपको सेव चेंजेस पे क्लिक करना है। जैसे ही करेंगे ये सक्सेसफुली सेटअप हो गया है। आप अपने साइट को फिर से विजिट करेंगे, हम ट्राई करेंगे कि उसके अंदर Purchase हो रहा है या नहीं। तो फिर से कार्ट पे जाना होगा और चेकआउट पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे है इंस्टामोजो आ गया है। यहाँ पे हम नेम देंगे, यहाँ पे कंट्री को चूज करेंगे, हम इंडिया से है। यहाँ पे हाउस नंबर और यहाँ पे हम पोस्टल कोड देंगे, सिटी नाम देंगे, यहाँ पे फोन नंबर और उसके बाद इस पेमेंट मेथड को चूज करेंगे इंस्टामोजो को और प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करना है। जैसे ही करेंगे ये इंस्टामोजो के पेज पे रिडायरेक्ट कर देगा। तो यहाँ पे पेमेंट मेथड लगभग रेडी है। तो इसके अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएगा। अगर कोई यूपीआई से पेमेंट करना चाहते हैं तो इसको चूज करेगा और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है, भीम, फोन पे, जी पे और पेटीएम। नेट बैंकिंग के थ्रू पेमेंट करना चाहते हो तो भी कर सकते हैं, इस पे क्लिक करेगा तो नेट बैंकिंग के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। इस पे वॉलेट का भी ऑप्शन है, बहुत सारे पेमेंट मेथड ये एक्सेप्ट करते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप एक परफेक्टली E-Commerce Site कुछ ही घंटे में बना सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे कैसे एक WordPress साइट को बैकअप लेते हैं, उसके बाद फिर से Hosting पे उसको रिस्टोर करते हैं। तो तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।